नमस्कार, मैं हूँ सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, अब जो आपको हम बताना चाह रहे हैं वो एक अद्भुत है, विशेष है और आपके जीवन में लाभ देने वाली है। वो जानकारी क्या है? यदि आपका नाम अक्षर या रा ला वा है, या रा ला वा अगर है तो आपको जो अक्षर अब मैं बोलने वाला हूं उनके साथ कभी भी आपको विवाह, मैत्री या व्यापार ये आपको जो है नहीं करना चाहिए। और वो जो है अक्षर क्या है, ग्यारह लवे के साथ में, ग्यारह लवे के साथ में च छ ज झ अक्षर वाले इनका मेल नहीं है, क्योंकि च छ ज झ अक्षर जो है उसका वर्ग होता है सिंह, और ग्यारह लवे का जो वर्ग है वो है मृग। ये दोनों एक दूसरे के शत्रु होते हैं और शत्रु होने के कारण अब जब तक दूर हैं, जब तक कोई किसी में शत्रुता नहीं होती, लेकिन जो ही वो नजदीक होते हैं तब पता चलता है कि किसमें किसकी मैत्री है और किसमें किसकी जो है शत्रुता है। तो सिंह एक अलग जंगल में घूम रहा है और मृग अगर अलग जंगल में घूम रहा है तो मृग स्वतंत्र है और वहां पर वो सुरक्षित भी है। लेकिन जहां दोनों का मेल होगा वहां निश्चित है मृग का हिरण का शिकार हो जाएगा। तो ऐसी स्थिति में उनको दूर ही रहना चाहिए। तो एक का वर्ग मृग है और एक का वर्ग सिंह है, तो यहां पर इनका मेल नहीं है। इसलिए इनको जीवन में येरे लेवे वालों को च छ ज झ वालों के साथ में विवाह नहीं करना चाहिए, व्यापार नहीं करना चाहिए, या जो है मित्रता भी नहीं करनी चाहिए। और मित्रता भी करें, क्योंकि मिलेंगे, स्कूल में पढ़ेंगे तो साथ होंगे, कॉलेज में जाएंगे तो साथ होंगे, किसी ऑफिस में जाएंगे तो साथ होंगे, संसार में रहेंगे, कहीं ना कहीं आपस में वार्तालाप या मिलना जुलना तो होता है, लेकिन घनिष्ठता में ना बदले। घनिष्ठता आखिर में दुखदाई होगी, ना इनके साथ में विवाह चल सकता है और ना ही इनका व्यापार चल सकता है। इसलिए अंततोगत्वा जब इन्होंने बिछुड़ना ही है तो उनसे दूर रह करके अपना काम निकालें और साथ में घनिष्ठता में जाकर के अगर विवाह को तोड़ना है तो विवाह कर लीजिए, व्यापार को तोड़ना है तो आप व्यापार कर लीजिए। इसलिए मैं जो है ये कहता हूँ साझेदारी भी ना करें और वैवाहिक संबंध भी जो है इनका नहीं होना चाहिए। बाकी आपको और जानकारियों के लिए ये नंबर रहे, इन नंबरों पर आप संपर्क करके कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के कार्यालय की सेवाएं अर्पण करके और आप जो भी जानना चाहते हैं वो आप जान सकते हैं। नमस्कार।